antidotes कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि किसी ड्रग के द्वारा हुई ओवरडोज कंडीशन या एडवर्स रिएक्शंस को ट्रीट करने के काम आते हैं। नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे स्टूडेंट्स के लिए antidotes एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज के इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट ड्रग और उनके antidotes को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में इंक्लूड की गई सभी drugs और उनके antidotes इंपॉर्टेंट हैं और पिछले नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कई बार पूछे जा चुके हैं। सो एवरीवन, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं education experience expo, मैं हूं Neeraj Kumar Kaithal, class number 14। Let's begin. सबसे पहले हम बात करेंगे पैरासीटामोल की। पैरासीटामोल को हम शॉर्ट में पीसीएम लिखते हैं। इसे एसिटामिनोफेन के नाम से भी जाना जाता है। पैरासीटामोल एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक ड्रग है। इसकी ओवरडोज या पॉइजनिंग होने के केस में हम जो एंटीडोट यूज़ करते हैं उसका नाम है N acetyl cysteine. Antidote of paracetamol is N acetyl cysteine. Next, very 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 important, competitive exams में बहुत बार पूछा जा चुका है, हेपेरिन ड्रग का एंटीडोट क्या होता है। हेपेरिन वैसे तो हमारे शरीर में नेचुरल अकरिंग एंटीकोगुलेंट सब्सटेंस है, लेकिन क्लॉट फॉर्मेशंस को, एबनॉर्मल क्लॉट फॉर्मेशंस को रोकने के लिए एज अ मेडिसिन हम रेडीमेड हेपेरिन को इंजेक्ट करते हैं बॉडी में। यदि मान लीजिए हेपेरिन की ओवरडोज या एडवर्स इफेक्ट आए तो उसे ट्रीट करने के लिए हम जो ड्रग इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है प्रोटामीन सल्फेट। हेपेरिन का एंटीडोट है प्रोटामीन सल्फेट। नेक्स्ट ड्रग है मॉर्फिन या मॉर्फिन सल्फेट। यह एक ओपियोइड एनाल्जेसिक के रूप में मुख्य रूप से इस्तेमाल की जाने वाली ड्रग है। मायोकार्डियल इंफ्राक्शन में मॉर्फिन का इस्तेमाल काफ़ी किया जाता है। यदि किसी पर्सन में मॉर्फिन की ओवरडोज या रिएक्शंस होती हैं तो इस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए एज अ एंटीडोट हम यूज़ करते हैं नेलोक्सोन, या इसे हम नार्केन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट ड्रग है वॉरफेरिन। वॉरफिन का एंटीडोट है Vitamin K. Next, organophosphate. Organophosphate insecticides यानी छोटे कीड़ों को मारने के लिए जो दवाइयाँ बनाई जाती हैं उसमें यह केमिकल ऑर्गेनोफॉस्फेट काफ़ी मात्रा में यूज़ किया जाता है। यदि मान लीजिए किसी पर्सन ने इसको गलती से अगर अपनी बॉडी में इंजेक्ट कर लिया तो उस चीज़ को ट्रीट करने के लिए कौन सी ड्रग इस्तेमाल की जाती है? सही जवाब है एट्रोपिन। ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग को ट्रीट करने के लिए atropine as a antidote use किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग है डिगॉक्सिन। डिगॉक्सिन ड्रग की टॉक्सिसिटी केस में एज अ एंटीडोट हम यूज़ करते हैं डिगिबिंड या डिगोफैब। Antidote of digoxin is Digibind या डिगोफैब। नेक्स्ट ड्रग है आइसोनियाजिड। आइसोनियाजिड ड्रग की एडवर्स रिएक्शंस को ट्रीट करने के लिए एज अ एंटीडोट हम यूज़ करते हैं विटामिन बी सिक्स को। Vitamin B six is used as a antidote of isoniazid. Vitamin B six को हम पायरिडॉक्सिन नाम से भी जानते हैं। इंपॉर्टेंट, नॉन स्पेसिफिक पॉइजनिंग के केस में आप पेशेंट में क्या इंजेक्ट करते हैं? मान लीजिए हॉस्पिटल में कोई पेशेंट आया, उसने कोई सब्सटेंस खा लिया, उसे नहीं पता वो क्या था और आपको भी अंदाज़ा नहीं लग पा रहा है कि एक्चुअल में उसे क्या चीज़ खाने की वजह से पॉइजनिंग हुई है, तो इस केस में आप क्या करेंगे? आपको यदि पता होता कि इसने ये चीज़ खाई है तो आप उसका स्पेसिफिक एंटीडोट दे सकते थे, लेकिन पेशेंट द्वारा यह नहीं बताया जा सकता कि उसने क्या खाया था, तो इस केस को ट्रीट करने के लिए आप क्या देंगे? सही जवाब है नॉन स्पेसिफिक पॉइजनिंग के केस में हम पेशेंट को एक्टिवेटेड चारकोल देते हैं। एक्टिवेटेड चारकोल यूनिवर्सल एंटीडोट कहलाता है। इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है M G S O four के केस में आप एंटीडोट के रूप में क्या इस्तेमाल करेंगे? M G S O four poisoning case में एंटीडोट के रूप में कैल्शियम ग्लूकोनेट का इस्तेमाल किया जाता है। बॉडी में पोटेशियम के लेवल का बढ़ना हाइपरकैलेमिया कहलाता है। इस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए एज अ एंटीडोट आप पेशेंट में क्या इंजेक्ट करेंगे?
सही जवाब है हाइपरकैलेमिया को ट्रीट करने के लिए insulin plus dextrose, sodium bicarbonate या फिर कैल्शियम ग्लूकोनेट काएक्सेलेट, जिसे सोडियम पॉलीस्टायरीन सल्फोनेट के नाम से जाना जाता है, का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट, यदि किसी पर्सन में आयरन टॉक्सिसिटी के सिम्टम्स आए तो आप इस कंडीशन में एज आ एंटीडोट क्या यूज़ करेंगे? डेस्फेरोक्सामाइन। आयरन टॉक्सिसिटी को ट्रीट करने के लिए डेस्फेरोक्सामाइन का इस्तेमाल किया जाता है। Next important, carbon monoxide poisoning. Carbon monoxide poisoning के केस में एज आ एंटीडोट आप क्या इस्तेमाल करेंगे? कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सीओ पॉइजनिंग के केस में हम हाइपरबेसिक ऑक्सीजन देंगे। कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग का एक एग्जाम्पल आपको देना चाहूँगा। सर्दी के दिनों में जो लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस वाले लोग हैं, पुराने समय में वो लोग अपने कमरे को गर्म रखने के लिए सर्दियों के दिनों में अंगीठी जलाते थे। लोहे का एक बकेट होता है जिसमें वो कोयला भर के उसको जलाकर अंदर सो जाया करते थे। रूम बंद होने के कारण धीरे-धीरे उस कोयले से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनती थी और वह गैस इतनी खतरनाक होती थी कि सोते ही, सोते सोते ही वो लोग बेहोश होने लगते थे। और अगर उन्हें सही समय पर सही ट्रीटमेंट नहीं दिया जाए तो कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग से उनकी मौत भी हो सकती थी। याद रखिएगा दोस्तों, कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग का एंटीडोट है hyperbaric oxygen. Next interesting and important, snake bite के केस में हम एज आ एंटीडोट क्या यूज़ करते हैं? यदि किसी व्यक्ति को सांप काट ले तो इसके इलाज के लिए हम एंटी स्नैक वीनम या स्नैक एंटी वीनम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट ड्रग है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन का एंटीडोट है एटोसीबैन। एटोसीबैन ऑक्सीटोसिन का एंटीडोट है। नेक्स्ट ड्रग है एस्प्रिन। एस्प्रिन का एंटीडोट है N acetyl cysteine plus N H four C L. Aspirin poisoning के केस में N acetyl cysteine plus N H four C L को एज आ एंटीडोट यूज़ किया जाता है। Antidote of cyanide is नाइट्रस ऑक्साइड और एमाइल नाइट्रेट। एमाइल नाइट्रेट को NH4CO3 के नाम से भी जानते हैं। कॉपर का एंटीडोट है D penicillamine. D penicillamine is a antidote of copper. Next drug है बेंजोडाइजेपिन। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। Thank you. इस वीडियो में हमने कुल 20 इम्पॉर्टेंट ड्रग और उनके antidotes को डिस्कस किया है। आप चाहें तो अपने रिवीजन पर्पस के लिए इन सभी का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इस वीडियो की पीडीएफ को आप हमारे Telegram channel education experience expo से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर सिंपली आप टेलीग्राम पर जाकर education experience expo सर्च कर सकते हैं। बेंजोडाइजेपिन का एंटीडोट है flumazenil. Friends, quick revision purpose से सभी antidotes को एक बार फिर से देख लेते हैं। आप भी मेरे साथ साथ बोलिएगा। पैरासीटामोल, जिसे शॉर्ट में पीसीएम लिखते हैं या फिर इसे एसिटामिनोफेन के नाम से भी जानते हैं, इसका एंटीडोट है एन एसिटाइल सिस्टीन। हेपेरिन का एंटीडोट है प्रोटामिन सल्फेट। मॉर्फिन का एंटीडोट है नैलोक्सोन। वॉरफेरिन का एंटीडोट है विटामिन के। ऑर्गेनोफॉस्फेट का एंटीडोट है एट्रोपिन। डिगॉक्सिन का एंटीडोट है डिगिबिंड या डिगोफैब। आइसोनियाजिड का एंटीडोट है विटामिन बी सिक्स या पायरिडॉक्सिन। नॉन स्पेसिफिक पॉइजनिंग में एंटीडोट दिया जाता है एक्टिवेटेड चारकोल, जिसे हम यूनिवर्सल एंटीडोट के नाम से भी जानते हैं। एम जी एस ओ फोर का एंटीडोट है कैल्शियम ग्लूकोनेट। हाइपरकैलीमिया कंडीशन में एंटीडोट दिए जाते हैं insulin plus dextrose, sodium bicarbonate, calcium gluconate, Kayexalate. Iron toxicity में एंटीडोट दिया जाता है डेस्फेरोक्सामाइन। लेड पॉइजनिंग में एंटीडोट दिया जाता है डाइमर कैप्रोल या फिर calcium disodium. Carbon monoxide poisoning में एंटीडोट दिया जाता है हाइपरबेसिक ऑक्सीजन। स्नेक बाइट में एंटीडोट दिया जाता है स्नेक एंटीवीनम। ऑक्सीटॉक्सिन केस में एंटीडोट यूज़ किया जाता है एटोसिबैन।
एस्प्रिन का एंटीडोट है N acetyl cysteine plus N H four C L. Cyanide का एंटीडोट है नाइट्रस ऑक्साइड या amyl nitrate N A H C O three. Mushroom poisoning का एंटीडोट है atropine. Copper antidote is D penicillamine. Benzodiazepine का एंटीडोट है flumazenil. Thank you so much friends for watching this complete video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए education experience expo channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching, all the best.